Hey guys welcome to my YouTube channel Gujju girl official. जय श्री कृष्ण, नमस्कार, सत श्री अकाल, केम छो मजामा। तो गाइस आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आ चुकी हूँ आपके साथ एक न्यू व्लॉग्स के साथ, न्यू रेसिपी के साथ जो सबको बहुत पसंद आने वाली है। और ये मतलब ऐसा स्नैक्स नाश्ता मानो, ठीक है, ऐसा है ना कि आप कहीं पिकनिक पे जा रहे हो या फिर बच्चे को लंच बॉक्स में पैक करने की बात आती है, ठीक है, या फिर बच्चे मतलब जो पीजी में रहते हैं, ठीक है, बैचलर्स लोग, तो उनके लिए आती है कि यार मैं ऑफिस क्या लेके जाऊँ। तो एक ऐसी चीज़ है ना कि आप कहीं पे भी डिब्बी में पैक करके ले जा सकते हो, ठीक है। और ये हेल्दी है, मतलब विंटर के लिए बहुत अच्छा है। इसमें गुड़ डला हुआ है, ठीक है, गुड़ भी है, ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो अपने अकॉर्डिंग, चॉइस के अकॉर्डिंग, ठीक है। सारे नट्स आ गए वो भी डाल सकते हो, ठीक है, और फिर सीड्स आते हैं, ठीक है, वो भी डाल सकते हो अपने अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, मतलब थोड़ा सा वेरिएशन चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस ये सबको बहुत पसंद आएगा, ठीक है। तो प्लीज़ ये देखना ना भूलेगा, पूरा व्लॉग्स देखिएगा। जी कहाँ जा रहे हो? अभी तो मैं बात कर रही हूँ, रुको रुको मैं बताती हूँ मैं क्या बनाने जा रही हूँ। सबसे पहले बेल को प्रेस कर लीजिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि इससे भी अच्छी आने वाली है वीडियोस थोड़े ही दिनों में बहुत अच्छी अच्छी आएगी, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो गाइस लेट्स गो, चलो मैं आपको बताती हूँ मैं क्या बनाने जा रही हूँ आज।
तो फ्रेंड्स अब आज बनाने जा रहे हैं मुरमुरे के लड्डू। उसके लिए ले लिए है मैंने गुड़, घी हो गया और ये है मुरमुरे। मुरमुरे को मैंने फर्स्ट ऑफ कढ़ाई में थोड़े से मतलब रोस्ट कर लिए थे, ऐसे ही बिना ऑयल के, ठीक है, ताकि थोड़े से क्रिस्पी हो जाए, क्योंकि अभी ठंड है, ठीक है, ठंड की वजह से मुरमुरे थोड़े से नरम से हो जाते तो फिर अच्छे नहीं लगते, तो इसीलिए मैंने नॉर्मली मतलब दो तीन मिनट तक रोस्ट कर लिए थे। अब मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई थोड़ा सा मतलब मोटी वाली होती है ना, हैवी वाली वो लेना, पतली सी होगी तो क्या है गुड़ फट से मतलब जल जाने का वो रहता है, तो इसीलिए मैंने थोड़ी सी मतलब हेवी वाली कढ़ाई ले ली थी। अब इसमें घी डाल दिया, ठीक है। अब ये गुड़ अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, जितना भी मतलब आपको पसंद हो, ज़्यादा पसंद मीठा हो तो थोड़ा सा ज़्यादा ले लेना। हम नॉर्मल खाते हैं तो मैंने तीन चम्मच जितना गुड़ ले लिया था। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, ठीक है। इसकी चाशनी है ना वो अच्छी तरह से मतलब बननी चाहिए, क्योंकि ये रहते हैं ना मुरमुरे के लड्डू है, ठीक है, आप चाशनी मतलब अच्छी तरह से पकेगी नहीं तो फिर जो मुरमुरे के लड्डू है वो नरम से रहेंगे, तो फिर आपको चबाने में दिक्कत हो जाएगी। तो इसीलिए इसकी चाशनी को है ना अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है, थोड़ा सा रेड करना है, ताकि मुरमुरे के जो लड्डू है ना वो क्रिस्पी बने और खाने में टेस्ट अच्छा आए फ्रेंड्स। और हाँ, आप अदरवाइज़ इसको थोड़ा सा हेल्दी और ज़्यादा बनाना चाहते हो तो इसमें आप नट्स भी डाल सकते हो, ठीक है, पीनट्स डाल सकते हो, फिर आप सीड्स डाल सकते हो, फ्लैक्स सीड्स हो गए, ठीक है, और काफ़ी सारे सीड्स अलग अलग से तो वो डाल सकते हो, ठीक है, आप अपने अकॉर्डिंग। तो आपको वो डालना है तो वो भी डाल सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अब चाशनी अच्छी तरह से पक गई थी, रेड हो चुकी थी फ्रेंड्स तो बस अब मैंने डाल दिए हैं मुरमुरे। अब इसको हम अच्छी तरह से मतलब हिला लेंगे, गैस को बस वही नॉर्मल फ्लेम पे कर देना है, चाशनी हो जाए उसके बाद। और हमें फट से ये मतलब मिक्स करना है, हम इसमें थोड़ा सा टाइम वो नहीं करेंगे। आप थोड़ा सा लेट करोगे, ठीक है, तो ये जम जाएगा फट से जो चाशनी है तो इसीलिए फटाफट मैं यहाँ पे बस वही मिक्स कर रही हूँ, ठीक है, ताकि ये चाशनी है ना जमे ना और हमारा अच्छी तरह से मतलब लड्डू बन जाए। तो फ्रेंड्स बस अब मैंने गैस की जो फ्लेम थी वो बंद कर दी थी, ठीक है। अब मैं इसके लड्डू बनाना स्टार्ट कर दूँगी और मैं थोड़े से यहाँ पे लड्डू भी बनाऊँगी, ठीक है, और थोड़े से मतलब प्लेट में डाल के इसके पीसेस करके भी दिखाऊँगी, ताकि पीसेस से ये रहता है कि छोटे बच्चे हो घर पे, ठीक है, तो थोड़े थोड़े से पीसेस दे दो तो उसको खाने में भी अच्छे रहता है, या तो फिर बच्चे को मतलब लंच बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हो, तो पीसेस बच्चों के लिए अच्छा रहता है देने के लिए। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे पीसेस कर दूँगी, थोड़े से मैं लड्डू बना दूँगी। फ्रेंड्स बस अब देखो मैंने हाथ पे ऑयल लगा लिया था, ठीक है, और अब मैंने लड्डू बनाना स्टार्ट कर दिया है गर्मा गर्म, ताकि ये अच्छी तरह से गर्मा गर्म में ही बन जाते हैं फ्रेंड्स। तो बस देखो मैं यहाँ पे लड्डू बना रही हूँ, देखो, और ये सच में गाइस बहुत अच्छे लगते हैं, आप एक बार बना के देखना, क्रिस्पी भी इतना रहता है। और ये आप आराम से पंद्रह से बीस दिन मतलब एट टाइट डब्बे में पैक करके रखोगे तो इतना टेस्टी और अच्छा रहता है। और आप कहीं घूमने भी जा रहे हो वहाँ पे भी ले जा सकते हो, ठीक है। और प्लस पॉइंट इसका ये है कि इसमें मतलब कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे फैट ज़्यादा होने की वो चांसेस है, ठीक है। तो ये आप मतलब जो भी वेट लॉस करते हो तो ये भी खा सकते हो, ठीक है, उनके लिए भी कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगी कि ये मतलब जैसे चीनी का बना हुआ, ठीक है, शुगर का, या इसमें घी ज़्यादा है, ऑयल ज़्यादा है, मैदा का, तो ऐसे कोई इस्तेमाल नहीं है, ठीक है। तो वेट लॉस जो कर रहे हैं वो भी ये ले सकते हो। और गाइज़ यहाँ पे मैंने मतलब जो ये प्लेट का आपके पीसेस करके दिखाने वाली हूँ तो उसके लिए मैंने ऑयल ग्रीस कर लिया था और यहाँ पे मुरमुरे का मिक्सचर था वो मैंने डाल दिया है। और अब गर्मा गर्म ही उसको मैं कट कर लूँगी और कट लगा के मैं यहाँ पे पीसेस बना लूँगी, ताकि ये होता ना ठंडा होने के बाद वो अच्छी तरह से पीसेस बनते नहीं है फ्रेंड्स। तो बस गर्मा गर्म में ही इसको मैं पीसेस बना रही हूँ अब। तो ये देखो पीसेस अच्छी तरह से कट रहे हैं। अब बस इसी तरह से मैं सारे जो भी मिक्सचर है, ठीक है, उन सब का लड्डू बना लूँगी फ्रेंड्स। और बस ये लड्डू बना के फिर वही है मैं भगवान जी को प्रसाद फर्स्ट ऑफ चढ़ा दूँगी, क्योंकि हमारे घर पे कुछ भी मतलब नया या कुछ स्वीट या कुछ भी मैं बनाती हूँ तो भगवान जी को और पापा जी को ज़रूर चढ़ाती हूँ फर्स्ट ऑफ, फिर हम मतलब कुछ भी चखते हैं, ठीक है। तो इसीलिए देखो यहाँ पे लड्डू बन गए थे तो मैं फर्स्ट ऑफ मतलब वही भगवान जी को चढ़ाऊँगी और फिर मैं अपनी डुग्गू को दूँगी, क्योंकि डुग्गू को थोड़े मुरमुरे पसंद है, ठीक है। मैं ऐसे भी मतलब जो नमकीन वाले मुरमुरे बनाती हूँ वो भी वो खाती है, तो मैंने सोचा चलो ये भी बनाओ, तो ये मैंने इससे पहले एक बार बनाया था, उसको पसंद आया, तो बस वही आपके साथ भी मुझे शेयर करना था, या तो मैंने बोला चलो आपको भी मैं दिखा दूँ आज मैं क्या बना रही हूँ, और डुग्गू भी इसी बहाने खा लेगा। तो फ्रेंड्स ये देखो अच्छी तरह से मतलब मैंने पीसेस बना लिए थे और ये देखो कितने क्रिस्पी है, अब देख रहे हो मतलब पूरी अच्छी तरह से चाशनी बन जाए ना तब भी ये इतने क्रिस्पी हो सकते हैं, वरना फिर बिल्कुल वो नरम नरम से रहेंगे फ्रेंड्स। तो चलो मैं अब भगवान जी को प्रसाद चढ़ा देती हूँ।
और ये देखो मेरी डुगू खा रही है मुरमुरे के लड्डू। डुगू कैसा है बेटा?
कैसा है? YUMMY YUMMY है, आपको पसंद आया? ओके, खा लो, ठीक है? ओके, बाय कर दो। कि मैं खाने के बाद आपसे मिलती हूँ friends. Love you, love you कर दो। ओके, तो आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक bye, take care, good night.